नमस्कार साथियों, फिर से स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में। तो बस साथियों, एक बहुत बड़ी जो है दुख खबरी लेके आए यहाँ कि Haryana kaushal रोजगार निगम के लाखों कच्चे कर्मचारियों को बहुत बड़ा जो है झटका लगने का काम होया है। हरियाणा सरकार ने आदेश जारी कर दिए हैं, नहीं बढ़ेगी सैलरी। जी हाँ साथियों, भाई जो आप साथियों जो सैलरी बढ़ोतरी होने का काम होया करता, वह सैलरी बढ़ोतरी नहीं करेगी हरियाणा सरकार। वह किन किन साथियों की जो है सैलरी बढ़िया करती और किस प्रकार से बढ़िया करती, तो आप साथियों ने दिखाई दिया साथ। तो इस प्रकार से पहले ये लेटर देख लीजिए साथियों, Haryana kaushal रोजगार निगम की तरफ से जारी करने का काम कराया गया था और ऑल डिपार्टमेंट जितने भी थे सभी को लेटर लिख दिया था। और इसके तहत जो लाखों कच्चे कर्मचारी Haryana kaushal निगम से लग रहे थे, उन साथियों को सैलरी बढ़ोतरी का तोहफा देने का काम कराया था। और यह जो सैलरी बढ़ोतरी है साथियों, वह दो साल के अंदर जो है सिर्फ और सिर्फ पाँच परसेंट बढ़ोतरी करने का काम कराया था। और वह भी जो है जब तीसरा साल लोहा लग गया था, छः नौ दो हज़ार तेईस हो गई थी, तब बढ़ोतरी करने का काम कराया गया था। तो उसी प्रकार से वह साथियों ने जो है बार बार मांग उठाई थी, तब जाके यह जो है पाँच परसेंट हुई थी। और इसके अंदर वह इन्होंने जो है साफ साफ मेंशन कर रखा था कि अगर किसी भी साथी के पास में वह पाँच से लेकर दस साल का एक्सपीरियंस होगा तो इस प्रकार से जो हम बढ़ोतरी कर देंगे दस परसेंट और उसका बेसिक रेट जो होगा उसके अंदर बढ़ोतरी हो जाएगी। और इसी प्रकार से अगर कोई दस साल से ऊपर का साथी इसके अंदर आवेगा तो उन साथी की इस प्रकार से बढ़ोतरी हो जाएगी। और इसके अंदर वह साफ साफ आदेश ये भी करे गए थे कि जो डिपार्टमेंटों के तहत जितने भी कच्चे कर्मचारी लग रहे हैं उनको पोर्ट करने का काम कराया जाए। जब वो साथी पोर्ट करने का काम कराया गया था तो साथियों का वह पीछे जो है कई कई साल से लगे हुए थे, किसे थी सात साल हो गए थे, किसे थी आठ साल, किसे थी दस साल। तो इस प्रकार से साथी जो है पहले डिपार्टमेंटों के तहत लगे हुए थे और उसी को देखते हुए जो है ये Salary increase करने का काम कराया गया था। भाई इस प्रकार से जो है उनको नुकसान ना हुआ है और उनसे जो है कुछ न कुछ फायदा हुआ है। भाई इसी प्रकार से तो जो नए कैंडिडेट लगेंगे और एक जो पुराना कैंडिडेट होगा उसके अंदर दिन रात का अंतर होता है, क्योंकि उसको पाँच छः साल का एक्सपीरियंस होता है डिपार्टमेंट का, हर काम वो जो है एक आवाज़ के अंदर कर देता है। लेकिन जो एक नया Fresher कैंडिडेट लगाया जावा है उसको पहले सिखाने में टाइम लग गया, महीना दो महीने तीन महीने वो टाइम ले लेता है सीखने के अंदर, भाई इस काम को इस प्रकार से करना है। लेकिन जो सात आठ साल से या दस साल से कर्मचारी लग रहे हैं उसको हर चीज़ का एक्सपीरियंस होता है और वो काम को उसी टाइम कर देता है। तो जिसका बेनिफिट देने के लिए इस प्रकार का कदम उठाया गया था हरियाणा सरकार के द्वारा। लेकिन अब हरियाणा सरकार ने एक विपरीत लेटर डाल दिया है आप साथी ने उसकी इन्फॉर्मेशन दिखा देते हैं। तो ये देख लीजिए साथियों, भाई आज के जो है न्यूज़पेपर के अंदर डालने का काम भी कर दिया है और इसका लेटर भी आपने दिखाऊँगे कि कौशल रोजगार निगम के तहत लगे कर्मियों को वेतन में पिछली सेवाओं का लाभ नहीं मिलेगा। यानी कि जो साथियों का जो पीछे का जो अनुभव था उसका जो है इसके अंदर कोई भी लाभ देने का काम नहीं कराया जाओगा। जबकि जो लेटर जारी कर रखा उसके अंदर साफ साफ मेंशन था कि पाँच से दस साल का एक्सपीरियंस है तो इतना लाभ मिलेगा और दस से ऊपर का है तो इतना लाभ मिलेगा। तो वे इसके अंदर जो है साफ साफ मना कर दिया कि पिछली सेवाओं का कोई भी लाभ नहीं दिया जाओगा। तो इस प्रकार से जो हज़ारों साथी जो वेट कर रहे थे, जिसके पाँच साल लगभग होने को भी थे कि हमारी पे प्रोटेक्शन लागू हो जाओगी, तो वह अब आप साथियों के लिए जो है झटका लगाने का काम कर दिया हरियाणा सरकार ने। Haryana kaushal रोजगार निगम के तहत अनुबंध पर लगे कर्मचारियों को वेतन वृद्धि में पिछली सेवाओं का लाभ नहीं मिलेगा। वेतन बढ़ाने के मामले में पिछली सेवाओं की गणना नहीं की जाएगी। मानव संसाधन विभाग की ओर से इस संबंध में सभी को आदेश जारी कर दिए हैं। सरकार ने जो है वह पिछले साल 19 जनवरी को कच्चे कर्मचारियों के लिए निर्धारित डीसी रेट की जगह जो है निगम रेट तय करे थे। कई विभाग जो स्पष्टीकरण मांग रहे थे भाई हरियाणा सरकार से कि Haryana kaushal रोजगार निगम के माध्यम से लगे कच्चे कर्मचारियों को वेतन में वृद्धि के उद्देश्य से पिछली सेवाओं की गणना की जा सकती है। अब जो मानव संसाधन विभाग ने साफ कर दिया है कि HKRN के माध्यम से लगे कर्मचारियों की वेतन वृद्धि में पिछली सेवाओं का लाभ नहीं मिलेगा। यानी कि भाई आप साथी जो अंदाज़ा लगा सको हो कि Haryana kaushal रोजगार निगम में अब पे प्रोटेक्शन नहीं होगी, सभी को जो है इक्वल मानने का काम कराया जाओगा, चाहे कोई पुराना कैंडिडेट हो चाहे कोई नया कैंडिडेट हो। तो इस प्रकार का जो आदेश जो हरियाणा सरकार ने दिया है ये सरासर बिल्कुल गलत है। ऐसा हरियाणा सरकार ने नहीं करना चाहिए, जबकि हरियाणा सरकार वह आगे बढ़ने की बजाय पीछे घटती हुई जा रही है। और उसी प्रकार से भाई हजारों कर्मचारी ऐसे भी हैं जिसको एक बार ही लगा लिया पंद्रह पंद्रह बीस बीस दिन पैंतालीस पैंतालीस दिन, उसके बाद में फिर उनको हटाने का काम किया जाने लगे। तो इस प्रकार से हम तो जो है घोर निंदा करा हाँ कि हरियाणा सरकार ना आगे बढ़ने की बजाय पीछे घटती हुई जा रही है। तो उसी प्रकार से लेटर भी देख लीजिए, ये लेटर देख लीजिए, पंद्रह दिसंबर 2023 को जारी करने का काम कराया गया है। पता नहीं किस रीज़न से हरियाणा सरकार ने लेटर निकाला है, जबकि ऑलरेडी जो निगम वेजेस रेट का जो लेटर निकाला था उसके अंदर साफ साफ मेंशन है कि इतने साल होने पर जो है सैलरी बढ़ोतरी का लाभ मिलेगा। अब साथी जो इतने सालों से लग रहे थे उनको पोर्ट कराया गया है, तो उनको तो ये बिल्कुल ही नुकसान मात्र है, उनको बहुत बड़ा नुकसान होया है। तो इस प्रकार से हरियाणा सरकार को इस लेटर को जो है वापस लेने का काम करना चाहिए और जितने भी साथी जो वेट कर रहे थे उनकी जो है पे प्रोटेक्शन लगाने का भी काम करना चाहिए। तो इस प्रकार का ये जो आदेश है ये बिल्कुल ही गलत निकाला हरियाणा सरकार ने, ऐसा नहीं करना चाहिए था। तो आप साथी भी जो है अपनी कमेंट और राय देना कि आप साथियों के क्या विचार हैं, कि ऐसा हरियाणा सरकार ने करना चाहिए। बस जो साथी ऑलरेडी छः छः आठ आठ साल से लग रहे हैं उनकी पे प्रोटेक्शन ना हो, वह पिछली सेवाओं का जो उनको लाभ बिल्कुल देना चाहिए जिससे वो साथी जो अपना फ़ायदा उठा सकें। भाई इससे तो जो फ्रेशर और जो एक्सपीरियंस कैंडिडेट है उनका तो एक समान मानने का काम कर दिया है, तो ऐसा नहीं करना चाहिए। आप साथी ने वीडियो देखा, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, जय हरियाणा।